Hello guys, welcome back to new video. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टेक्नो फोन के टॉप फाइव फीचर्स जो कि हिडन फीचर्स है आपके फ़ोन में दिया गया है, बट आप उसका यूज़ नहीं कर पाते हो क्योंकि इनके बारे में आपको पता ही नहीं होता है। तो गाइस, आज के इस वीडियो में जो भी टॉप फाइव फीचर्स है उसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा और आपको किस तरह से अपने फ़ोन में इनेबल करना है सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं होगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस, इस फीचर्स के बारे में बात करें तो आपके फ़ोन में ऑलरेडी दिया जाता है, बट आप इसका यूज़ नहीं कर पाते हो क्योंकि आपको इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं होता है। तो गाइस, कैसे इनेबल करना है और इसका क्या क्या बेनिफिट होने वाला है आपके फ़ोन में, सब कुछ आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। वीडियो को बस लास्ट तक वॉच कीजिएगा। और गाइस, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारे जो व्यूवर्स हैं उन लोगों ने हमें बहुत ज़्यादा कमेंट किया उनके बारे में, प्रॉब्लम के बारे में, उस पर हमसे वीडियो मांगा। तो गाइस, यहाँ पर जो बात करना होता है बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, इसलिए मैंने इंस्टाग्राम का लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप वहाँ पर जाइए, वहाँ से हमें जो भी कॉन्टैक्ट करना होगा आप कर सकते हो बड़े आसानी से। आपको जो भी प्रॉब्लम होगा वहाँ पर मैं आपका सोल्यूशन दूंगा उस प्रॉब्लम का। तो गाइस, आप डायरेक्टली आकर इंस्टाग्राम पर हमसे बात कर सकते हो। और गाइस, जो भी आप कमेंट करते हो यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम होता है उसका सोल्यूशन बहुत ही ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाता है, इसीलिए मैं अपने दूसरे चैनल पर उस वीडियो को अपलोड करता हूँ, जो कि आप हमारे दूसरे चैनल का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जाइए वहाँ पर फॉलो कीजिए और सॉरी सब्सक्राइब कीजिए उस चैनल को भी, और वहाँ पर आपको वीडियो रेगुलर देखने के लिए मिल जाएगा जो भी आप कमेंट करते हो उस पर। तो गाइस, यहाँ पर बात कर लेते हैं टॉप फाइव फीचर्स जो भी हमारे फ़ोन में अभी अवेलेबल है और हम उसे यूज़ नहीं कर पाते। तो गाइस, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चलिए आपको बताते हैं कि आप कौन कौन से फीचर्स को कैसे यूज़ कर सकते हो।
सो गाइस, यहाँ पर जो हमारा पहला फीचर्स होने वाला है वो होने वाला है एसेसिबिलिटी मैग्नीफिकेशन। जी हाँ गाइस, इसके बारे में आपको एक्सप्लेन में बताता हूँ कि यह क्या है और किस तरह से आपके फ़ोन में वर्क करेगा और आप इसका कैसे यूज़ कर सकते हो। तो गाइस, इसको सबसे पहले हम इनेबल कर लेते हैं, उसके बाद आपको बताता हूँ इसका बेनिफिट क्या होता है। तो गाइस, इसको इनेबल करने के लिए सबसे पहले आपको चले जाना है आपके फ़ोन की सेटिंग में। जैसे आप फ़ोन की सेटिंग में आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको यहाँ पर एक एसेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर इस तरह से आपके फ़ोन में शो नहीं कर रहा है तो आप सर्च बार में सर्च कर सकते हो एसेसिबिलिटी और आपको इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे एसेसिबिलिटी में तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें से आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा मैग्नीफिकेशन। गाइस, सिंपली से आपको क्या करना है, मैग्नीफिकेशन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, magnify magnify with triple tap और नीचे आपको ऑप्शन मिलता है मैग्नीफाई विथ बटन। तो आपको मैग्नीफाई विथ ट्रिपल टैप वाले ऑप्शन को ऑन नहीं करना है। अगर आप चाहो तो इसको भी यूज़ कर सकते हो, ये थोड़ा सा डिफरेंट होता है, आपको ट्रिपल टैप करना होगा उसके बाद ही आप इसको यूज़ कर सकते हो। बट यहाँ पर हम किसी भी एक पॉइंट पर जाकर इसको इनेबल कर सकते हो। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, मैग्नीफाई विथ बटन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और इसको ऑन कर देते हैं यहाँ से यूज़ सर्विस पर क्लिक करके। आप अपने फ़ोन में इस तरह से इसको इनेबल कर लेंगे तो आपको नीचे की साइड देख सकते हैं यहाँ पर पहले तीन बटन था, अभी एक्स्ट्रा एक एसेसिबिलिटी का बटन यहाँ पर ऐड हो चुका है। गाइस, इससे क्या होता है मैं आपको होम स्क्रीन पर आकर आपको दिखा देता हूँ। गाइस, यहाँ पर अभी जो यहाँ पर बटन आ चुका है एसेसिबिलिटी का, आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो आपका डिस्प्ले है वहाँ पर आपको डबल टैप करना है। जिस भी एरिया को आपको जूम करना है उस पर आपको डबल टैप करना है।
गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैं जैसे ही अपने डिस्प्ले पर डबल टैप करता हूँ तो यहाँ पर जो हमारा डिस्प्ले है बहुत ही ज़्यादा जूम इन हो जाता है। इस तरह से आप अपने फ़ोन में इसे जूम इन कर सकते हो और वापस से यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी वाले बटन पर क्लिक करके इसे जूम आउट कर सकते हो। तो गाइस ये जो फीचर्स है आपके फ़ोन में बहुत पहले से दिया जाता है बट आपको पता नहीं होता है, आप इसका यूज़ नहीं कर पाते हो। तो ये जो हमारा फीचर्स है इसका नाम है एक्सेसिबिलिटी मैग्नीफिकेशन। तो आप इसका यूज़ कर सकते हो किसी भी अपने होम स्क्रीन पर या फिर किसी भी डिस्प्ले पर आप इसको जूम कर सकते हो। इस तरह से जूम करके आप देख सकते हो कोई भी टेक्स्ट या फिर कुछ भी फ़ोटो वगैरह हो, आप इसको अच्छे से जूम करके देख सकते हो इस सेटिंग की मदद। सो गाइस अब बात कर लेते हैं हम अपने दूसरे फीचर्स की जो कि आपके टेक्नो के फ़ोन में दिया गया है बट आप उसका यूज़ नहीं करते। तो गाइस दूसरा फीचर्स आपको यहीं पर मिल जाता है। आप अपने फ़ोन के कंट्रोल मेन्यू में जाएंगे इस तरह से, जहाँ पर भी आपको कंट्रोल मेन्यू दिया जाता है। यहाँ पर आप बहुत सारे ऑप्शन को इनेबल कर सकते हो, ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो शॉर्टकट में। तो आपको यहाँ पर कंट्रोल मेन्यू मिल जाता है। यहीं पर आप देखोगे आपके टेक्नो फ़ोन में ऊपर की साइड आपको एक आइकन दिखने के लिए मिलेगा कुछ इस तरह का। आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और इसका नाम है आपका नोटिफिकेशन फिल्टर। तो गाइस हमारा जो सेकेंड फीचर है वो यही होने वाला है, नोटिफिकेशन फिल्टर। गाइस कई बार क्या होता है कि हमारा फ़ोन जो हम किसी को भी देते हैं अपने फ़ोन को, तो उस टाइम मेरे फ़ोन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आता है, मेल्स आते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो हमारा नोटिफिकेशन है, कोई भी अगर मेरा फ़ोन यूज़ कर रहा है तो वहाँ पर देख लेगा कि मुझे क्या नोटिफिकेशन आया है। बहुत सारे हमारे एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन हो सकते हैं, व्हाट्सअप का या फिर मैसेज का कोई भी मैसेज हो सकता है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, नोटिफिकेशन फिल्टर में आकर यहाँ पर ऊपर की साइड आपको एक सेटिंग का आइकन मिलता है, इस पर क्लिक करके इंटेलिजेंस नोटिफिकेशन इस तरह से आपके फ़ोन में ये ऑफ होगा, इसको आपको ऑन कर देना है और नीचे आपको यहाँ पर टिक करने का ऑप्शन मिलता है, इन सभी पर आपको टिक कर देना है। इस तरह से टिक कर देना है। इस तरह से आप टिक कर देंगे तो क्या होगा कि आप जब तक इस तरह से इसे ऑन करके रखेंगे आपके फ़ोन में जितने भी नोटिफिकेशन आएंगे आपके होम स्क्रीन पर यहाँ पर शो नहीं करेगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके फ़ोन में कोई नोटिफिकेशन आया है। और आप नोटिफिकेशन को चेक भी कर सकते हो कि आपको क्या नोटिफिकेशन आया। तो वहाँ पर से आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन शो कर जाएगा जो भी आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आया होगा, और आपके होम स्क्रीन पर नोटिफिकेशन नहीं आएगा, जिससे आप किसी को भी नहीं दिखा सकते हो अपने नोटिफिकेशन और आप छुपा कर रख सकते हो। और सिंपली से यहाँ पर आके उस नोटिफिकेशन को देख सकते हो और वापस से इसे बंद करना होगा। तो आप यहाँ पर आकर इंटेलिजेंस नोटिफिकेशन को यहाँ से बंद कर देना। इस तरह से बंद कर दोगे आपके फ़ोन में जो भी नोटिफिकेशन नहीं आ रहा था डिस्प्ले पर वो आना वापस से स्टार्ट हो जाएगा। तो सो गाइस अब हमारा थर्ड नंबर का जो फीचर्स है वो होने वाला है यूजेस हिस्ट्री। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने फ़ोन को कहीं पर भी देते हो किसी को भी, तो वो क्या आपके फ़ोन में यूज़ करता है नहीं करता है आपको मालूम नहीं चल पाता है। आप जब भी वापस फ़ोन को लेते हो तो आप नहीं जान पाते हो कि उसने आपके फ़ोन में क्या यूज़ किया क्या नहीं यूज़ किया, या फिर कई बार आप ही अपने फ़ोन में क्या क्या यूज़ करते हो और भूल जाते हो कि मैंने क्या यूज़ किया। तो उन सभी को देखने के लिए आपके फ़ोन में एक फ़ीचर्स दिया जाता है जिससे आप देख पाएंगे कि आपने क्या यूज़ किया था और क्या नहीं यूज़ किया था और कितने टाइम के लिए यूज़ किया था। तो गाइस इसको चेक करना बहुत ही आसान है। आपके फ़ोन में ये फीचर्स दिया जाता है, सीक्रेट कोड से आप डायल करके यहाँ पर पता कर सकते हो। तो गाइस किस तरह से आपको इस ट्रिक को करना है मैं बता रहा हूँ आपको। आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में डायलर को ओपन कर लेना है।
आपके फ़ोन में डायलर को ओपन कर लेंगे तो आपको डील पैड को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको एक सीक्रेट कोड को डायल करना है। उसके बाद आप पता कर पाएंगे कि आपने क्या चलाया था और क्या नहीं चलाया था। तो यहाँ पर जो कोड है वो है स्टार हैश स्टार हैश और four six three six four six और थ्री सिक्स और hash star hash star. Guys इस तरह से आपको यहाँ पर टैप कर लेना है, कोड को डायल कर लेना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा यूसेज स्टैटिस्टिक्स। गाइस इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपके सामने पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पर कब और क्या कितने देर के लिए यहाँ पर यूज़ किया गया है। जैसे कि कैमरा यहाँ पर देख सकते हो March one two thousand twenty three को one hour thirty sorry one minute thirty one second के लिए यहाँ पर यूज़ किया गया है। Google Play services, settings, phone master, Chrome, YouTube, इस तरह से आप देख सकते हो यहाँ पर सब कुछ आ चुका है। यहाँ पर क्रोम को देख सकते हो, यहाँ पर दस बज के नौ मिनट पर बयालीस सेकंड पर यूज़ किया गया है तीस मिनट तीन सेकंड के लिए। और यूट्यूब यहाँ चार मार्च को यूज़ किया गया है और तेईस मिनट तियालीस सेकंड के लिए यहाँ पर यूज़ किया गया है। तो गाइस इस तरह से आप पता कर सकते हो कि आपके फ़ोन में कब और क्या किस तरह से सॉरी कितने टाइम के लिए यूज़ किया गया है, सब कुछ आप यहाँ से पता कर सकते हो। सो गाइस अब बात करते हैं हमारे फोर्थ नंबर के जो फीचर्स है उसके बारे में। तो गाइस फोर्थ नंबर का जो फीचर्स है उसका नाम है फालतू मैसेज, फालतू नोटिफिकेशन, आप जो भी बोल लीजिए फालतू मैसेज या फिर फालतू नोटिफिकेशन। गाइस कई बार क्या होता है कि हमारे फ़ोन में जो ये ऊपर की साइड आप देख सकते हो यहाँ पर कोई भी फालतू सा नोटिफिकेशन आता रहता है, उस नोटिफिकेशन को हम अपने फ़ोन में आना बंद करना चाहते हैं, बट वो फालतू का मैसेज हमारे फ़ोन में आता ही रहता है, कभी भी बंद नहीं होता है। तो गाइस इसको आप बंद कर सकते हो बड़ी आसानी से। इस तरह का नोटिफिकेशन आपको फिर कभी देखने के लिए नहीं मिलेगा, चाहे वो किसी प्रकार का नोटिफिकेशन आपको क्रोम ब्राउज़र से आ आता हो या फिर होम स्क्रीन पर आपको किसी भी एप्लीकेशन का आता हो। जिस टाइप का नोटिफिकेशन आप नहीं चाहते हो कि आपके फ़ोन में आए तो आप उसको बंद कर सकते हो हमेशा के लिए। आपको क्या करना है, जस्ट आपके जो नोटिफिकेशन आता है उस पर आपको टैप करके रखना है इस तरह से थोड़ी देर के लिए, और टैप करके रखेंगे जो भी नोटिफिकेशन पर। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टॉप नोटिफिकेशन का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करके इसको ऑफ कर सकते हो, या फिर इस तरह से नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पर आई बटन मिल जाएगा, आपको आई बटन पर क्लिक करना है। आई बटन पर जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन मिल जाएगा। सॉरी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक ब्लू लाइन। आपको क्या करना है, जिस पर आपको ब्लू लाइन दिखे उसी पर आपको क्लिक करके बंद करना है, जिससे क्या होगा कि आपके फ़ोन में इस टाइप का जो नोटिफिकेशन है फिर कभी आपके फ़ोन में नहीं आएगा, दोबारा नहीं आएगा। तो आपको जिस पर ब्लू लाइन दिखेगा उसको आपको यहाँ से ऑफ कर देना है। इस तरह से आपको ब्लू होगा उसको वाइट कर देना है और इस तरह से आप अपने फ़ोन में जितने भी फालतू के नोटिफिकेशन आते हैं उनको बंद कर सकते हो बड़ी आसानी। तो गाइस अब बात करते हैं हमारे जो लास्ट नंबर का, जो फिफ्थ नंबर का जो हमारा फीचर्स है उसके बारे में। तो गाइस इसका नाम है डिफ़ॉल्ट ऐप्स। जी हाँ दोस्तों, आप लोग अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते होंगे, गैलरी एप्लीकेशन और बहुत सारे एप्लीकेशन यूज़ करते होंगे जो आपके फ़ोन में मल्टीपल होते हैं बट आपको पता नहीं होता है। आप किसी भी लिंक्स पर क्लिक करते हो तो किस कौन सा ब्राउज़र में आपका जो लिंक्स है वो ओपन होगा ये आप नहीं जान पाते हो। आपके किसी भी एप्लीकेशन में ओपन हो जाता है जो भी लिंक पर आप क्लिक करते हो।
और यहाँ पर जो आप फोटोज़ वीडियोस को प्ले करते हो तो आपको किसी भी गैलरी में प्ले हो जाता है। तो गाइस इसका एक सेटिंग दिया जाता है जो कि आप मैन्युअली यहाँ पर सेट कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना होता है फ़ोन की सेटिंग में। फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशन का। यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पर आपको एक डिफ़ॉल्ट ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो ब्राउज़र ऐप इस तरह से आपको शो कर जाएगा। ब्राउज़र ऐप पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जितने भी ब्राउज़र होंगे शो कर जाएंगे। यहाँ पर आप किसी भी लिंक्स पर क्लिक करते हो तो आपको कौन सा एप्लीकेशन में ओपन करना है यहाँ से आप चूज़ कर सकते हो। तो यहाँ से मैंने क्रोम को चूज़ कर रखा है, आप जिस भी ब्राउज़र को सिलेक्ट करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हो बड़ी आसानी से। और उसके बाद आपको गैलरी का ऐप गैलरी का ऑप्शन मिल जाता है। गैलरी के ऐप में जाएंगे तो यहाँ पर आपको जितने भी एप्लीकेशन होंगे शो कर जाएंगे। आप कई बार क्या होता है कि आप फ़ोटो को ओपन करते हो तो कोई कोई अजीब सा ही एप्लीकेशन में आपका फ़ोटो ओपन हो जाता है, तो उसके कारण यहाँ का जो सिलेक्शन होता है वो होता है। आप यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर सकते हो जो आपको मन करे, जिसमें आप वो ओपन करना चाहो। तो यहाँ पर जो मेरा ए आई गैलरी है उसको मैंने सेलेक्ट कर रखा है, आप भी सिलेक्ट कर सकते हो जो भी आपको मन करे। और नीचे के आपको होम ऐप का ऑप्शन मिलता है। होम ऐप में आप जो भी होम ऐप सेलेक्ट करना चाहते हो कर सकते हो। फ़ोन ऐप का ऑप्शन मिलता है, आप सिस्टम का या फिर कोई एडिशनल ऐप है उसको आप सेलेक्ट करना चाहते हो सिलेक्ट कर सकते हो। और उसी तरह से आपको मैसेज का ऐप भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो गाइस यहाँ से आप सिंपली अपने फ़ोन के लिए किसी भी डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन को सेट कर सकते हो। यह हमारा हो गया लास्ट नंबर का जो फीचर्स है। तो गाइस यहाँ पर मैंने आपको टॉप फाइव फीचर्स बताया जो कि आपके फ़ोन में दिया गया है, बट आप उनका यूज़ नहीं कर पाते हो प्रॉपरली क्योंकि उनके बारे में आपको जानकारी नहीं होता है। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।